हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA। अब आप लोग मेरे वीडियोस को अनअकैडमी की लर्निंग ऐप पर भी देख सकते हैं। इस पर आपको मेरे सभी यूपी टीईटी सीटेट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस मिल जाएंगे, कोर्सेज मिल जाएंगे। उस पर मैं आपके लिए कोर्सेज लाता रहता हूं, तो इसके लिए आपको मुझे फॉलो करना होगा और नीचे दिए लिंक से जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you दोस्तों। दोस्तों आज की क्लास में हम लोग देखेंगे पर्यावरण अध्ययन के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, और ये आपको 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे इस पार्ट में, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और इन क्वेश्चंस को आप लोग रट लीजिए, बिल्कुल सभी के आंसर वन वर्ड में दिए हुए हैं और छोटे-छोटे क्वेश्चंस हैं। ये आपके विज्ञान से संबंधित क्वेश्चन हैं जो कि परिषदीय पुस्तकों से चुने गए हैं। तो ये क्वेश्चन आपके यूपी टेट और सीटेट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने ये 30 क्वेश्चन अच्छे से पढ़ लिए तो लगभग आपके 2 नंबर के क्वेश्चन ये पूछे जा सकते हैं। सभी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो चलिए शुरू करते हैं इस पार्ट को, देखते हैं कि क्वेश्चन को। तो दोस्तों ये इसका पार्ट 1 है, इसके आगे आपको इसके आगे के अन्य पार्ट्स मिलते रहेंगे जिसमें आपके इसी तरह से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम लोग कलेक्ट करके एक एक करके याद कराते रहेंगे। इसमें कुछ क्वेश्चन मैं आपको करा भी चुका हूँ, लेकिन बार बार रिपीट कर रहा हूँ ताकि आप लोग इन क्वेश्चंस को रट लीजिए अच्छे से। एक दो नंबर के निश्चित पूछ दिए जाते हैं, फिर आप लोग कन्फ्यूज होते हैं उसमें। तो अब पहला क्वेश्चन है, रेडियो सक्रियता की खोज किसने की थी? तो दोस्तों रेडियो सक्रियता यानी कि रेडियो एक्टिविटी की खोज हेनरी बेकरेल ने की थी। हेनरी बेकरेल के साथ साथ मैडम क्यूरी, पियरे क्यूरी, इनके भी नाम आते हैं। तो यदि आपको ये तीनों नाम दिए हों तब भी आप लोग करेंगे, हेनरी बेकरेल दिया हो तब भी आप लोग इसी पर टिक करेंगे। रेडियो एक्टिविटी या रेडियो सक्रियता की खोज इन्होंने की थी। अब इसी तरह से बढ़ते हैं सेकेंड नंबर क्वेश्चन पर। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों जो कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाया जाता है तो इसके लिए मुख्यतः एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है, लेकिन एथिलीन गैस का भी प्रयोग किया जाने लगा है। तो यदि आप लोगों को एसिटिलीन दिया हो तब भी आप लोग उसको टिक करेंगे, यदि एथिलीन दिया हो तो आप लोग उस पर टिक करेंगे। तो ये दोनों ही इसके लिए प्रयुक्त की जाने वाली गैसें हैं। याद कर लीजिए, बहुत ही छोटे छोटे क्वेश्चन है, वन वर्ड में आंसर है। और यदि आप लोग ये क्वेश्चन याद कर लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। इसी तरह के क्वेश्चन और भी आपको मिलते रहेंगे। मैं आपके लिए कोशिश करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कलेक्ट करके और आपकी अच्छे से तैयारी करवा सकूँ। अभी ज़्यादा टाइम नहीं मिल पा रहा इसलिए ज़्यादा क्वेश्चन नहीं कलेक्ट कर पा रहे हैं, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको दे सकूँ यूपी टेट एग्जाम से पहले, ताकि आप लोग अच्छे नंबरों से सभी लोग पास हो जाएँ। अब बढ़ते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन पर। भूमिगत जड़ों के नाम बताइए। तो भूमिगत जड़ें कौन कौन सी होती हैं? मूली, गाजर, चुकंदर, शलजम, शकरकंद, ये सब भूमिगत जड़ों के अंतर्गत आते हैं। आपसे पूछ दिया जाएगा कि मूली क्या है, तो ये क्या है, जड़ होती है। तो इसी प्रकार से कुछ क्वेश्चन है। अब बढ़ते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन पर। जनसंख्या के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों इसे डेमोग्राफी कहा जाता है। जनसंख्या का जो अध्ययन किया जाता है इसे क्या डेमोग्राफी कहा जाता है। अब बढ़ते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन पर। कांच के किस रंग में प्रकाश की गति सबसे कम होती है? तो दोस्तों सबसे कम गति जो होती है वो बैंगनी रंग में होती है प्रकाश की गति। इसकी जो तरंग दैर्घ्य होती है वो सबसे कम होती है बैंगनी रंग की, और लाल रंग की सबसे अधिक होती है। ये चीज़ आप लोग याद कर लीजिए। और इसमें इसीलिए प्रकाश की गति जो होती है वो सबसे धीरे होती है बैंगनी रंग में।
अब आगे बढ़ते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन पर, दूरदृष्टि दोष के लिए बने चश्मे में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। कौन सा लेंस है? उत्तल लेंस का दूरदृष्टि दोष में। दूरदृष्टि दोष में क्या होता है? इसमें पास की वस्तु दिखाई पड़ती है लेकिन दूर की वस्तु को धुंधला देखते हैं, यानी कि दिखाई नहीं पड़ती है, धुंधली दिखाई पड़ती है, और इसके लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। इसी प्रकार से सेवन नंबर क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष के लिए बने चश्मे में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है और ये इसमें पास की नज़र कमज़ोर हो जाती है और दूर का साफ दिखाई देता है। तो जब पास का कम दिखाई देता है तो इसे इसमें अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है, जब दूर का कम दिखाई देता है तो इसमें उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों एक ही जैसे हैं, निकट में अवतल है, दूरदृष्टि में उत्तल लेंस है। अब बढ़ते हैं एट्थ नंबर क्वेश्चन पर, लेंस की क्षमता का मात्रक क्या है? तो दोस्तों ये डायोप्टर में मापी जाती है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछली बार आपके यूपी टेट के एग्जाम में पूछा गया था। इसे डी से डिनोट किया जाता है और ये डायोप्टर होती है इसकी क्षमता। अब बढ़ते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन पर, उत्तल लेंस की क्षमता कैसी होती है? तो दोस्तों ये धनात्मक होती है। उत्तल लेंस की क्षमता कैसी होती है? पॉजिटिव होती है, यानी कि जैसे कि किसी की पावर आपने देखी होगी कि प्लस वन प्लस टू इस प्रकार से है, अगर पॉजिटिव में लिखी हुई है तो वो उत्तल लेंस के लिए है, और अगर निगेटिव में लिखी हुई है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, अवतल लेंस की क्षमता कैसी होती है? तो ये ऋणात्मक होती है, यानी कि निगेटिव होती है। तो यदि निगेटिव लिखा हुआ है तो वो अवतल लेंस है, और अगर पॉजिटिव लिखा हुआ है तो वह उत्तल लेंस के लिए प्रयुक्त होती है। याद कर लीजिए आप लोग। अब बढ़ते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन पर, मनुष्य की आंख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब जिस भाग पर बनता है उसे क्या कहा जाता है? तो इसे रेटिना या दृष्टिपटल कहा जाता है। जहाँ पर प्रतिबिंब बनता है किसी चीज़ को जब हम लोग देखते हैं तो उस चीज़ का प्रतिबिंब हमारी आंख में रेटिना पर बनता है, तभी हम उस चीज़ को देख पाते हैं। अब बढ़ते हैं ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन पर, अवतल दर्पण का प्रयोग कहाँ होता है? तो दोस्तों ये हेडलाइट में किया जाता है, गाड़ियों की हेडलाइट में, सर्च लाइट में और दाढ़ी बनाने में, इनमें अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपका क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि गाड़ियों की हेडलाइट में कौन से दर्पण का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों इसमें अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से इस तरह के क्वेश्चन को आप लोग जरूर पढ़ लिया करिए। छोटे-छोटे क्वेश्चन है इसमें, देखिए क्वेश्चन में आपके तीन क्वेश्चन बन गए, और मैं कोशिश करता हूं कि इस तरह से आपको पढ़ाता रहूं कि आपको साथ में ही हर चीज़ याद हो जाए, बाद में आपको अगर ज़रूरत पड़े तो एक बार रिवीजन कर लें, तुरंत आपको वो चीज़ समझ में आ जाए। इसलिए दोस्तों तुरंत साथ में ही याद करते रहा करिए, ये मत सोचा करिए कि बाद में दोबारा पढ़ लेंगे तो याद हो जाएगा। इतना अपने अंदर विल पावर मजबूत करिए, इतनी अपने अंदर कॉन्फिडेंस लाइए कि हाँ अभी हमें तुरंत याद हुआ जा रहा है सब। अब बढ़ते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन पर, उत्तल दर्पण का उपयोग कहाँ होता है? स्ट्रीट लाइट में और श्रृंगार दर्पण में। तो उत्तल दर्पण किसमें प्रयुक्त किया जाता है? स्ट्रीट लाइट में, श्रृंगार दर्पण में। और अवतल दर्पण जो होता है ये गाड़ी की हेडलाइट में, सर्च लाइट में, दाढ़ी बनाने में, इनमें सब में अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। अब बढ़ते हैं फोर्टीन नंबर क्वेश्चन पर, इंद्रधनुष में कुल कितने रंग होते हैं? तो दोस्तों इंद्रधनुष में कुल सात रंग होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? इसमें सात रंग होते हैं। और इसके एक ट्रिक होती है, कैसे इनको याद करना है आपको पूछ दिया जाता है कौन सा रंग होता है। तो दोस्तों विबग्योर इसका नाम होता है, V I V G Y O R. तो एक दो तीन चार पाँच छः सात हो गए आपके। तो सबसे पहले आता है वायलेट, उसके बाद आता है इंडिगो, इसके बाद आता है ब्लू, इस, इसका जी से आता है ग्रीन, वाई से आता है येलो, इसके बाद ओ से ऑरेंज और आर से रेड। यानी कि सबसे पहले आता है बैंगनी, फिर आता है आसमानी, फिर आता है नीला, इसके बाद आता है ग्रीन यानी कि हरा, इसके बाद पीला और इसके बाद नारंगी और अंत में आता है लाल रंग। बैनी आहा पीनाला इसे हिंदी में कहा जाता है, वैनी आहा यानी कि बैंगनी, नीला, आसमानी। और इसी प्रकार से आपको इंग्लिश में भी विबग्योर कहा जाता है। तो ये चीज़ याद कर लीजिए आप लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक नंबर का ये भी पूछा जा सकता है इंद्रधनुष में कौन कौन से रंग होते हैं, या ऐसे पूछ दिया जा सकता है कि इंद्रधनुष में इनमें से कौन सा रंग नहीं होता है। तो ये आप लोग तभी सिलेक्ट कर पाएंगे जब आपको सातों रंगों के नाम मालूम होंगे। इसके बाद बढ़ते हैं फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पर, इंद्रधनुष के किनारों पर कौन से रंग होते हैं। तो दोस्तों विबग्योर हो गया यानी कि एक तरफ वायलेट हो गया और अंत में आर है यानी कि रेड हो गया। तो एक तरफ बैंगनी हो गया, दूसरी तरफ रेड हो गया, ये दोनों इंद्रधनुष के किनारों पर रंग होते हैं। और बैंगनी के बाद आता है नीला, उसके बाद आसमानी आता है, आसमानी के बाद हरा, हरा के बाद पीला, पीला के बाद ऑरेंज और उसके बाद आता है लाल रंग। ये सात रंग होते हैं, याद कर लीजिए। अब बढ़ते हैं सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन पर, जल से भरे पात्र में पड़ा सिक्का उठा हुआ नजर आता है क्यों? तो दोस्तों ये अपवर्तन के कारण उठा हुआ नजर आता है। आप कभी भी सिक्के को पानी में डालिए तो आपको ऐसा लगेगा कि वो ऊपर उठा हुआ है, लेकिन वो तली में रखा हुआ होता है। तो ऐसा क्यों होता है? ये अपवर्तन के कारण संभव है। अब इसी का एक और क्वेश्चन बनता है कि आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? तो दोस्तों ये प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है। क्यों दिखाई देता है? प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है। अब बढ़ते हैं एटीन नंबर क्वेश्चन पर, जो वस्तुएं स्वयं के प्रकाश से प्रकाशित होती हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो इन्हें प्रदीप्त वस्तुएं कहा जाता है। दोस्तों क्या कहते हैं? इन्हें प्रदीप्त वस्तुएं कहा जाता है जिनके अंदर स्वयं का प्रकाश होता है। और अगला नंबर एटीन नंबर क्वेश्चन है, वायुमंडल में सबसे प्रचुर अक्रिय गैस कौन सी है? यानी कि सबसे प्रचुर या सबसे ज़्यादा कौन सी अक्रिय गैस पाई जाती है? तो ये आर्गन पाई जाती है। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, इसकी जो परसेंटेज होता है ये zero point nine three percent होती है वायुमंडल में। ये आर्गन गैस होती है वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में। और दोस्तों एक करेक्शन कराना चाहूँगा, पिछली बार में मैंने आपको कार्बन डाइऑक्साइड की जो मात्रा बता दी थी वो जीरो पॉइंट जीरो जीरो थ्री बता दी थी, लेकिन जीरो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट होती है ये, तो आप लोग करेक्ट कर लीजिए। वैसे मैंने आपको उसमें बता भी दिया था, नोट करवा दिया था, लेकिन आप लोग समझ लीजिए zero point zero three carbon dioxide की मात्रा होती है। तो दोस्तों आज आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना और आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना कि ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है, वायुमंडल में कितनी मात्रा में ऑक्सीजन पाई जाती है, परसेंटेज आप लोगों को बताना है। लास्ट क्लास में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था, एक एक चीज़ मैंने आपको बिल्कुल बता दी थी, आपको याद होना चाहिए, इसलिए अधिक से अधिक संख्या में अपने आंसर जरूर देते रहें। और दोस्तों साथ ही साथ अगर कोई डाउट हो तो वो भी आप लोग पूछ सकते हैं। अब बढ़ते हैं ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन पर, कार्बन के क्रिस्टलीय अपररूप के नाम बताओ। तो एक ग्रेफाइट हो गया, दूसरा हीरा हो गया। ये कार्बन के क्रिस्टलीय अपररूपों के नाम हैं। कौन कौन से? ग्रेफाइट हो गया, हीरा हो गया। ये चीज़ याद रखिए, क्रिस्टलीय। अगले क्वेश्चन में अक्रिस्टलीय मैंने लिख दिया। क्रिस्टलीय कौन कौन से होते हैं? लकड़ी का कोयला हो गया, जंतु चारकोल हो गया, ये अक्रिस्टली के अंतर्गत आते हैं और ये क्रिस्टली के अंतर्गत आते हैं। अब बढ़ते हैं 22 नंबर क्वेश्चन पर। प्रकाश में कौन सी तरंगें होती हैं? तो दोस्तों प्रकाश में अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। अब बढ़ते हैं 23 नंबर क्वेश्चन पर। फूल गोभी के पौधे में खाने योग्य भाग को क्या कहते हैं? तो दोस्तों फूल गोभी का कौन सा पौधा खाया जाता है? फूल खाया जाता है तो वो उसे क्या कहते हैं? उसे पुष्पक्रम कहा जाता है। इस पर आधारित भी एक क्वेश्चन आपका पूछा गया था पिछले साल। तो इस तरह के क्वेश्चन जो क्वेश्चन आपसे पूछे जा चुके हैं उस पर आधारित जो अन्य प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं उन्हें जरूर देख लीजिए आप लोग, क्योंकि जो पेपर बनाने वाला होता है वो भी पिछले ईयर्स में देखता है कि किस प्रकार का क्वेश्चन पूछे गए हैं, उसी पर आधारित क्वेश्चन पूछने की कोशिश की जाती है। तो यदि आप लोग पिछले वर्षों के सभी पेपर लगा लेंगे तो आप लोगों के लगभग मान के चलिए कि आप लोग आसानी से प्रत्येक सब्जेक्ट में 20 नंबर ला सकते हैं। तो यदि आप लोगों को प्रत्येक ईयर के पेपर लगवाने हो तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके सभी पेपर्स लगवा दूंगा, लेकिन उसके लिए आपको कमेंट बॉक्स में पहले बताना पड़ेगा, नहीं तो सब लोग कहेंगे कि बार बार एक ही चीज़ रिपीट करवा रहे हैं। अब बढ़ते हैं ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन पर। मानव शरीर में सबसे छोटी कोशिका का नाम बताओ। तो दोस्तों जो सबसे छोटी कोशिका होती है उसे माइक्रोप्लाज्मा कहते हैं। मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है? इसे माइक्रोप्लाज्मा कहा जाता है। याद कर लीजिए आप लोग, ये क्वेश्चन भी आ चुके हैं। अब बढ़ते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन पर। प्रिज्म से गुजरने पर सबसे अधिक विचलन किस रंग में होता है? तो सबसे अधिक विचलन जो होता है वो बैंगनी रंग में होता है। और तरंग दैर्घ्य सबसे अधिक किसकी होती है? ये लाल रंग की होती है। दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, याद कर लीजिए आप लोग। अब बढ़ते हैं ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन पर। प्रकाश का रंग किस पर निर्भर करता है? तो दोस्तों ये तरंग दैर्घ्य पर निर्भर करता है। प्रकाश का रंग जो होता है ये तरंग दैर्घ्य पर निर्भर करता है, याद कर लीजिए आप लोग। अब बढ़ते हैं ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन पर। पीने के पानी को शुद्ध करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो पीने के पानी को शुद्ध करने के लिए मुख्यतः क्लोरीन का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा अन्य भी तरीके होते हैं, लेकिन क्लोरीन डालकर पानी को शुद्ध किया जाता है। ये इसकी एक विधि होती है पानी को शुद्ध करने की। तो यदि ये ऑप्शन में दिया रहता है तो आप लोग इस पर टिक कर सकते हैं, बिल्कुल सही हो जाएगा आपका। अब बढ़ते हैं ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन पर। अल्फा बीटा गामा किरणों में सबसे अधिक वेग किसका होता है? तो दोस्तों ये गामा किरणों का होता है, सबसे अधिक वेग जो होता है वो गामा किरणों का होता है, याद कर लीजिए आप लोग। अब बढ़ते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन पर। इसके पहले दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वहां पर जाकर आप लोग सभी मेरी पिछली वीडियोस देख सकते हैं। मैंने आपके लिए एक सीरीज प्रारंभ की है जिसमें मैंने एक एक पूरा तीस तीस नंबर का पूरा प्रैक्टिस सेट सॉल्व करवा रहा हूं, जो कि आपको स्वयं सॉल्व करना है, बाद में मेरे आंसर से मैच करते रहना है। आपको ये चेक करना है कि आपको कितना आता है और किस प्रकार से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। ये सब चीज़ आप लोग चेक कर लीजिए और देखिए आपके कितने नंबर आते हैं तीस में से प्रत्येक सब्जेक्ट में। उसी प्रकार से अभी आप लोग तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि अभी आप लोगों के पास लगभग पच्चीस दिन का समय शेष है और पच्चीस दिन में आप लोग बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि अभी दिवाली भी आ रही है तो उसमें आप लोग मान के चलिए लगभग दो से तीन दिन आप लोगों के ख़राब हो जाएंगे। तो ये चीज़ पहले चेक कर लीजिए कि कितनी आपकी तैयारी हो चुकी है। अब बढ़ते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन पर। वायुमंडल का प्रमुख स्तर जो पृथ्वी तल के सबसे निकट है उसे क्या कहा जाता है? तो दोस्तों वायुमंडल का प्रमुख स्तर कौन सा जो पृथ्वी के सबसे निकट है? तो ये सबसे निकट वाला जो है ये क्षोभ मंडल होता है। कौन सा है? क्षोभ मंडल होता है। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, लेकिन याद कर लीजिए आप लोग, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्षोभ मंडल पर क्या होता है? तो जितने भी मौसमी क्रियाएं होती हैं, परिवर्तन, बरसात होती है, ये सब चीज़ें क्षोभ मंडल पर ही होती हैं। इसके बाद आज का अंतिम क्वेश्चन है थर्टी नंबर क्वेश्चन क्या है? ओजोन की परत वायुमंडल की किस परत में होती है? ओजोन की परत जो होती है वायुमंडल के किस स्तर पर होती है? तो ये स्ट्रेटोस्फीयर पर होती है, यानी कि समताप मंडल पर होती है। समताप मंडल कहाँ होता है? ये क्षोभ मंडल के ऊपर का जो भाग होता है ये समताप मंडल होता है और ओजोन परत इसी परत पर होती है, इसी भाग में स्थित होती है। याद कर लीजिए आप लोग, इसे स्ट्रेटोस्फीयर भी कहा जाता है और इसको क्या कहते हैं? इसे इसे ट्रोपोस्फीयर कहा जाता है। याद कर लीजिए, क्षोभ मंडल को ट्रोपोस्फीयर कहा जाता है और इसे स्ट्रेटोस्फीयर कहा जाता है। कभी कभी आपको इंग्लिश में ही नाम दे दिए जाते हैं, हिंदी में नहीं मिलते तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए याद रखिए चीज़ें। एस एस से देखिए स्ट्रेटोस्फीयर होता है, इससे समताप मंडल होता है। याद कर सकते हैं आप लोग आसानी से, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। ये थर्टी क्वेश्चन दोस्तों आपके पर्यावरण के बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, इन्हें बिल्कुल आप लोग रट लीजिए। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा आपको वीडियो पसंद आ रही है या नहीं आ रही है, या कोई अगर सजेशन देना हो वो भी दे सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस पार्ट में इतना ही। वीडियो अगर पसंद आए तो यहाँ पर लाइक के बटन पर क्लिक करके वीडियो को लाइक कर दें और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करते रहें सभी ग्रुप्स में वीडियो को। जो क्वेश्चन पूछा उसका आंसर दे दें। आज के पार्ट में इतना ही। थैंक यू दोस्तों।